हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MACFOLATE-ACTIVE Capsule के बारे में, जो कि इस कैप्सूल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा शारीरिक कमजोरी, खून की कमी में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा भी इसे और भी मल्टीपल पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं MACFOLATE-ACTIVE Capsule के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, ये सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं MACFOLATE-ACTIVE Capsule, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। दस कैप्सूल की पैकिंग होती है, मैक्लोइड्स कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। एक सौ चालीस रुपये से लेकर के एक सौ पचास रुपये की प्राइस में अवेलेबल हो जाता है और इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है। आप बात करें MACFOLATE-ACTIVE Capsule में क्या-क्या कॉम्बिनेशन है, तो इसमें आपको काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाते हैं, जैसे कि विटामिन बी सिक्स है, जो कि विटामिन बी सिक्स को पायरिडॉक्सिन भी कहा जाता है, और विटामिन बी ट्वेल्व है जिसे साइनोकोबालामिन या मिथाइकोबालामिन भी कहते हैं। इसके साथ ही साथ एक और कॉम्बिनेशन जो कि Quatrefolic है, जिसे आयरन भी कहा जाता है। तो इन सभी कॉम्बिनेशनों को कंबाइन करके इस मेडिसिन को बनाया गया है। अब बात करें इन सभी कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, तो Quatrefolic जो कि एक तरीके का आयरन है, इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा खून की कमी को दूर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। किसी भी कारण से एनीमिया की समस्या होती है, खून की कमी होती है, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं, या किसी इंजरी के कारण हुआ हो खून का कमी, या शारीरिक कमजोरी, इसके साथ ही साथ पुअर डाइट के कारण हो, तो इन सभी कंडीशनों में खून की कमी को दूर करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा ब्लड में हीमोग्लोबिन लेवल को इम्प्रूव करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। विटामिन बी ट्वेल्व है, जिसका इस्तेमाल भी बहुत ज़्यादा एनीमिया के पर्पज़ में इस्तेमाल करते हैं, खून की कमी को दूर करता है। शारीरिक कमजोरी की शिकायत होती है, थकावट जल्दी महसूस होता है, बहुत जल्दी थक जाना, स्टेमिना की कमी होती है, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। नसों की कमजोरी को दूर करता है, स्टमक सेल्स को इम्प्रूव करता है, इसके साथ ही साथ डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करता है, पाचन शक्ति को मजबूत करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है साइनोकोबालामिन, जो कि हमारी बॉडी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट विटामिन में से एक है। इसके साथ ही साथ विटामिन बी सिक्स है, जिसे पायरिडॉक्सिन कहा जाता है, इसका इस्तेमाल भी ब्लड में हीमोग्लोबिन लेवल को इम्प्रूव करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, आरबीसी काउंट को इम्प्रूव करता है। इसके साथ ही साथ सेल्स को डिवीजन और ग्रोथ और डेवलपमेंट में काफ़ी मददगार होता है विटामिन बी सिक्स। इसके साथ ही साथ बॉडी से टॉक्सिसिटी को निकालता है, स्किन को हेल्दी बनाए रखता है, मांसपेशियों को मजबूत करता है। इन सभी कंडीशनों में विटामिन बी सिक्स या पायरिडॉक्सिन का इस्तेमाल करते हैं, इनका यह फ़ायदा होता है। बात करें इस दवा का क्या डोज होता है, तो डोज इसका डिपेंड करता है कि आपकी एज, हेल्थ की कंडीशन और आप इसे किस पर्पज़ में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज कंफर्म होता है। नॉर्मली इसे दिन में एक बार रात को सोते वक्त खाना खाने के साथ, खाना के बाद गुनगुने पानी या ताज़े पानी के साथ आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका डोज का कन्फर्मेशन और इस दवा को लेना है या नहीं लेना है, इन सभी बातों का कन्फर्मेशन डॉक्टर की रेख देख में करते हैं तो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा।
बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो त्वचा में लालीपन हो सकती है, कब्ज की समस्या, भूख न लगना, पेट में दर्द होना, हाथ पैरों में जलन होना, बहुत ज़्यादा पसीना आना, इस तरीके के नुकसान देखने को मिल सकता है। पर यह बहुत ही रेयर केस होता है। अगर आपको यह कॉम्बिनेशन सूट नहीं करता है तो अब आपको यह देखने को मिल सकता है नुकसान। किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन का कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें और करते हैं तो डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर की सलाह के बाद करें। तो यही था MACFOLATE-ACTIVE Capsule के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.